हेलो डियर स्टुडेंट्स कैसे आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे आप सभी का स्वागत है राइसमार्ट हिंदी यूट्यूब चैनल पर तो प्यारे बच्चों हो जाए तैयार क्योंकि आपके लिए राइसमार्ट लेकर आया है ऐसे एक्जाम दिल्ली पुलिस और जीडी के लिए फ्री बैच जो रहेगा वैरी वैरी यूसफुल आपके सेलेक्शन में तो तैयार हो जाएए खुद भी और जो भी आपके पडोसी हैं दोस्त हैं जो भी नियर और डियर्स हैं सभी को शेयर कर दीजी क्लास का लिए और तैय के लिए उसलिए हम राइसमार्ट की पूरी टीम आचुकी है आँके लिए आपके अपने राइसमार्ट हिंदी यूट्यूब चैनल पर तो प्यारे बच्चों आज का टोपिक हमारा ग्लोब ठीक है ना तो ग्लोब पर आज हम पढ़ेंगे अक्सांसों देशांतर रिखाओ के बारे में लेटिट्यूट्स और लोंगिट्यूट्स के बारे में आप कोई भी एक्जाम उठा लिए एससी जीडी का या फिट डैलिक पुलिस का तो इस टॉपिक से काफी कोशन पूछे जाते हैं तो जैसे कोशन पूछे जाते हैं उसी तरह के चीज़े आपको पढ़नी हैं जिस रास आहैं हुए हैं स्ले बसाई हुआ है कोशन आए हुए हैं तो उनको देखना है समझना है और इसी लेवल के deployed आपको तैयार और हैं तो पूरी एक रणनीती के तहट आ तयार ही करोगरे तो आपको कोई नहीं रोक सकता सेलेक्शन में और जीवरफि के कोशन की मैं गारेंटी मिलेंगे हां language थोड़ी बदल सकती है option थोड़े बदल सकते हैं लेकिन इसके बाहर content आपको नहीं मिलेगा ऐसा मेरा पूरा वादा है आपसे और पूरी कोशिशा बच्चों कि आप selection इसी बार लें लेकिन मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी हमारी पूरी टीम तो मेहनत करी रह सकते हैं वो ही अक्सर मंजिल को पार करते हैं तो बच्चों विश्वास करना खुद पर अपनी मेहनत पर अपने क्यों ही मेहनत पर आपने आप पर विश्वास करना बहुत जरूरी है क्योंकि विश्वास वो शक्ती है जिससे आपकी 50% तयारी तो होई जाती है जो बच्च सिखर तक सुननी से सिखर तक बच्ची तो जाते हैं हार स्टुडेंट जिसने भी टॉप किया है पहले वह एक छोटा बच्चा था उसको जीरो नॉलिस थी क्योंकि अलग-अलग स्टीम से आते हैं बच्चे कोई आर्स नहीं पढ़ता कोई साइंस पढ़ता है कोई साइंस करना है तो घबराने की जवरत नहीं आपको अपने आप पर विश्वास करने की जवरत है तो विश्वास कीजिए मंजिल आपके सामने है लेकिन उस मंजिल को पाने के लिए एक रास्ता करना पड़ेगा वह रास्ता कैसा है हम दिखाएंगे आपको उस रास्ते पर क्या-क् करना पड़ेगा सारी चीजे बताई जाएंगी राइसमार्ट पर लेकिन आपको पूरी इमानदाई से वह पूरा रास्ता त्या करना है बिना रुके बिना थके और बिना किसी हैजिटेशन करें तो चले बच्चों आज का जो हमारा टोपिक है उसको हम सुरू कर दें जो हम बोलते हैं बच्चों अकसांस ग्लोब पर छेतिज रेखाओं को अक्सांस कहा जाता है होरिजेंटल लाइन्स ओन्दा ग्लोब कॉल्ड लैटिट्यूड लाइन्स ठीक है है और हमारी प्रत्वी थो लंग भग सरकल मुस्त अपने इसनल इसे उसमों बोलते हैं बहुं हृँवाब प्रत्वी चयओ पर चोड़ाओं अधिक हैं करी चयओ हो सहिं रेकिन हम्ने जो ग्लोब तैया यार ग्लोब क्या έχει प्रत्वी लगधा किया वैं व क्लोब बहुत बढ़ी लिकिन क्या किया प्रत्वी की बड़े में बदल मतल्कि ग्लोब उय्क्त ऑफरीगा दो तो आफ्रीका को ऑफी चुशार सब्सक्राइब एक क्लास प्रिदर देखना है अदेख מत आज़िएlaw family और та तक कि मानलीजी दूरी 100 kilometer है बहुत जादा km है भब क्लोमेटर है तो मानचित्र के दूरी को हमने किससे दिखा दिया सेंटीमेटर से दिखा दिया तो किसी गलोब पर या किसी मैप पर इस इसलिक आसकता है पर 100 क्लोमेटर के ना हम ग्लॉप तेगार कर सकते हैं यह फिर इतने बड़ी ही चीजों की ज़रूत पड़ेगी इतने बड़ी छेत्री की जरूत पड़ेगी उसको देखने के लिए तो बच्चों हमने प्रत्वी की लोंग डिस्टेंस को चेंज किया सोटिस्टेंस में और क्या कर दिया, ग्लॉब तेयार कर दिया आप जो ग्लॉब है उसी पर खिशी हुई घ्रूब में आपने सी गअरू किया आपने खुद देखा होगा इधा उधर से चलते हैं प्रत्वी पर निवास करते हैं, कहीं आपको मिली नहीं मिलेंगी भी नहीं क्योंकि यह तो इमेशनरी लाइन्स है काल्पिक रेखाए हैं जो खिची हुए केवल और केवल ग्लोब पर ठीक है अब हम इनी अकसांस और देशानता रेखाओं से देखते हैं कि प्रत्वी पर कौन सा एरिया कहां पर है कौन सा महाधीप कहां पर है को जिल कि एकसांस कि देशानता रेखाओं के बीच में है कौन सा देश कि लाइटिट्यूड लाइन्स कि लोंगिट्यूड लाइन्स के बीच में है तो हम यह समझते हैं और इसी के बेस पर हम gezeigt है इसी के base पर हम किसी भी इस्थान का address देते हैं देखें आप कहीं भी जाते हो तो आपको address दिया जाता है तो लेकिन हमें पूरी प्रत्वी पर address देना है किसी place का तो हम यही बोलते हैं कि जैसे भारत की बात ही कर लो भारत कितने डिरे अख्सांस रेखाओ के बीच में है कितने डिरीष संतर रेखाओ के बीच में हैं तो से पता चल जाता है कि भारत की climate कैसी है और rainfall कैसा है वो desert area है वहां पर forest हैं वहां पर क्या है बहुत साथ चीजों का हमें अंदाजा लग जाता है और एड्रस और रारेक्शन का तो यूज है ही तो अकसान सु देशानता रेखाओ के बच्चों काफी उपयोग भी है काफी इसके यूज भी है तो चलिए यह तो आप समझी गए है ग्लोब पर क्या है आपके छेतिज खेज दी इसको हमने बोल दिया भूमध्य रेखा क्या कह दिया इसको हमने भूमध्य रेखा इसका दूसा नाम विश्वत रेखा भी है और इसको हम एक्क्वेटर भी कहते हैं इसको हम क्या बोलते हैं इक्वेटर तो इस एक्क्वेटर ने या जीरो डिग्री अक्सांस ने क्या कर दिया प्रत्वी को दो हिस्सों में बाट दिया यह नोर्दन हेमिस्फियर है और यह सादन हेमिस्फियर है यह उत्री गोलार्द उत्री गोलार्द और यह आपका दक्षनी गोलार्द में बाट दिया ठीक है तो अगर आप से कोशन में आए कि प्रत्वी को किस ने उत् नबबैभक्षाने और यहाँ पर नबभ डीघ्टर कुलाइब साहिं धाँ हो तो थे अगर आप से पुछें प्रत्फी पर किलोपर कीकृष्ट क his डए क्लोपर कितनी डिघ्री अखेंस कौन से तो इसे इंडयर और enfry गोर्पलार्द में 90 दक्षनी गोर्पलार्द में और equator भूमद्य को हमने जोड़ लिया भूमद्य रेखा को तो यह हो गए आपके 181 181 degree में है point में है क्योंकि प्रत्फी हमारा एक तरह से globe हमारे circle है और circle में क्या होता है वो 360 degree कही होगा और जो globe है globe के north pole और south pole पर रेखा नहीं किछ पाती जिसे आप देखिए अब आप खीशते जारें line खीशते जाईए खीशते जाईए तो लेकिन जो 90 आएगा तो वो क्या हो जाएगा वो point लगाना पड़ेगा वो रेखा नहीं खीच पाएगी वो उसको हम बिंदू count करेंगे अब हम बात करें अगर आपसे question में आजाए बच्चो प्रत्वी पर कितनी अक्सांस रेखा हैं है number of latitudes कितने हैं तो आप बताएंगे 179 यह क्या है रेखा है line है ठीक है ना यह क्या है रेखा है line है clear यहां तक रेखा है अब क्यूंकि देखे 89 यहां पर है 89 यहां पर है और वन यहां पर एक्वेटर वाली क्योंकि जो उत्री गोलाद है इसमें 90 पर तो आप खीची नहीं पर भींदू लगा पार हो दो पॉल को हमने 181 में से माइनस कर दिया तो 181 में माइनस करेंगे दो बिंदू को 179 रेखाए हो जाएंगी दोनों कोशन का अंसर अलग है याद रटना अगर आप से एक्जाम में कोशन आए प्रत्वी पर कितनी अक्सांस रेखाए है तो आप बताएंगे 179 एक गोलार्ट में कितनी है 89 ठीक है और कि ऐसे पॉसरा कोशन मता है दो अक्सांस रेखाएंगे बीच की दूरी कितनी होती है तो आप याद र रखेंगे आपको दिल्ली पुलीज और जीड एक्जाम के लिए इसलिए बने रही राइसमार्टिन दे यूट्यूब चैनल के साथ क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है हर सब्जेक्ट एक अलग अंदाज में एक वैसे अंदाज में जैसे अंदाज में आपके एक्जाम में कोशन आते हैं जिस लेवल के कोशन आते हैं जिन टोपिक से ज्यादा तर कोशन आते हैं और जो कोशन बार-बार रिपीट होते हैं वही चीज़े हम आपको क्लास में करवाते हैं तो पूरी उमीद है और पूरा विश्वास भी है कि इसी बार आप राय स्मार्ट की साथ पढ़कर अपना दिल्ली पुलीज और एससे जीड एक्जाम किलियर करेंगे भूलना नहीं है 7 पी अम पर वेहनाज जे ओ थर्जे को जोग्रफी की क्लास में लेगी सावन पी अम पर बाकी सारी सब्चेस लेबस से आपका टाइम आपको पता ही है आपको नहीं पता है तो हमने जब दिल्ली पुलीज और जीड एक्जाम के लिए लॉंच किया था तो वह वाली वीडियो आप देख लीजिए प्लेलिस्ट में जीले आपको मिल जाएगी तो बच्चों यहां तक आपको चीज़ी समन में आ गई अब हम बात करेंगे कुछ अक्सांस रेखाओ के बारे में यह हमारी प्रत्फी है और इसको हमने बोल दिया भुमाद्य रेखा एक्वेटर या विश्वत रेखा ठीक है साड़े तेहिस दिग्री उत्री अक्सांस को हमने बोल दिया करक रेखा ट्रोपिक ओफ कैंसर साड़े तेहिस दिग्री दक्षिन अक्सांस को हमने बोल दिया मकर रेखा मकर रेखा ट्रोपिक ओफ कैंसर ये क्या है ट्रोपिक ओफ कैप्रिकॉन इस तरह से है अब होता क्या है कि यहां से important question निकल कर आते हैं कहां पर सूरिकीने तिर्शी पढ़ती है कहां पर सीधी पढ़ती है तो भूमत दे रेखा पर तो सूरिकीने वैसे तो हमेशा सीधी पढ़ती है लेकिन 21 मार्च और 23 सितंबर 21 मार्च और 23 सितंबर को सूरिकीने पूरी तरह से एकदम सीधी पढ़ती है भूमत दे रेखा वाले छेतर में 21 जून को सीधी पढ़ती है सूरिकीने करक रेखा पर 22 दिसंबर को सूरिकीने सीधी पढ़ती है मकर रेखा पर कि लिए भारत का थोड़ा सा देख लेते हैं बच्चों भारत है आपका इस वाली लोकेशन पर भारत किस लोकेशन पर है इस लोकेशन पर है भारत पूरी तरह से उत्री पूर्वी गोलार्ड में है जितनी भी भारत से अकसांस रेखाई जाएंगी वह उत्री होंगी भारत मे जाएगी ऐसे इसी लिए होता है तो हमारी प्रत्वी है हमारी प्रत्वी पर दिंदात किसकी वज़े से होते हमारी प्रत्वी पर दिंदात होते हैं बच्छो सूरी की वज़े से अब सूरी भी घूमता है और प्रत्वी घूमती है तो जो सूरी की रोशनी है वह एक जैसी प् कहीं पर पहले पढ़ती है कहीं पर बाद में पढ़ती है because of rotation and revolution of the earth ठीक है प्रत्वी घुरना भी करती है प्रत्वी परिक्रमन भी करती है प्रत्वी अपने अस्थान पर भी घुमती है प्रत्वी सूरे के चारों तरफ भी घुमती है तो प्रत्वी पर दिन और रात की लंबा एक जैसी नहीं होती अब आप देखें जब सूरी की किर्णे करक रेखा पर सीधी पड़ेंगी तो सूरी किर्णे अब इस तरफ उत्तर की तरफ हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा उत्री गोलार में दिन बड़े होंगे और गर्मिकी रीत होगी जबकि यहां पर दक्षणी गोलार में दिन छोटे हो जाएंगे और सर्दी यहां पर पड़ेगी तो बच्चो 21 क्या हुआ उत्री गोलार का सबसे बड़ा दिन और दक्षणी गोलार का सबसे छोटा दिन very important question है यह के उत्री गोलार का सबसे बड़ा दिन बताईए तो बता दीजिए उत्री गोलार का सबसे बड़ा दिन है क्यों है क्यों कि इस दिन सूरिकी ने करकरेखा ट्रोफिक ओफ कैंसर पर सीधी पड़ती है और जहां पर सूरिकी ने सीधी जाएंगे एकदम तो वहां प पर सूरिकी ने नहीं जा रही है तो यह किस जोन है क्या हो जाएगा दक्षणी गोलार्द का सबसे छोटा दिन और दक्षणी गोलार्द में हो जाएंगे यहां पर ठंड यहां पर ठंड पड़ेगी तो देखे भारत बार्ट के पडोसी देश उत्री अमेरिका पूरा यू नाडा का सबसे लंबा दिन बताईए तो आप बताएंगी 21 यह आपको देखना पड़ेगा ग्लोब पर कि कौन क्वा पर कोन-गौन के वह सबसे देश देशन शलिवा रखनाण से जब लगा these आप सूरी केने यहां पर सीधी पड़ेंगी मकर रेखा पर धीरे धीरे तो जब 22 दिसम्बर को सूरी केने मकर रेखा पर सीधी पड़ेंगी तो 22 दिसम्बर दक्षनी गोलाद का सबसे बड़ा दिन और उत्री गोलाद का सबसे छोटा दिन होगा ठीक है आप यहां पर सर्दि हेमिस्ट्वियर और दक्षणी गोलाग में दक्षणी अमेरिका है आपका ऑस्टेलिया है दक्षणी अफ्रीका है अंटाक्टिका है तो आप देख ले ना कौन-कौन से देश का बड़ा दिन और छोटा दिन कौन सा है किलियर अब 21 मार्च और तेही सितंबर को सूरी के ने कह बार घंटे की रात होगी तो वैयर इंपोर्टेंट कोशन पूरी प्रत्वी पर किस दीन दात बराबर होते हैं तो तो याज रखेंगे के 20 मार्च और सितंबर होंगे और बाकि कभी भी पूरी प्रत्वी पर का दिन और गंटे की रात नहीं होती इसलिए इन दोनों दिन को हमने क्या बोल दिया 21 मार्च और 23 स्थमबर को कहा जाता है एक विशोव क्या कहा जाता है एक्विशूव एक्विणोक्स कहा जाता है चीक है तो डेट ओफ विश्विणोक्स is 21st March and 23rd सब नमबर जो भी डाउट है क्लास में पूछिए क्योंकि बाद में आप रिकोर्डेड क्लास देखते हैं तो उतना अच्छा नहीं लगता है आप लाइफ क्लास में सारे डाउट पूछिए और अपने कमेंट बॉक्स में भी आंसर दीचिए साथ ही साथ आप हमारा टेलग्राम चैनल जोइन कर सकते हैं वहां भी आप अपने डाउट्स बगरा बोच सकते हैं और हमसे बात करने के लिए आप 8282807099 इस नमबर पर भी कॉल कर सकते हैं साथ हर क्लास की पीड़ेफ के लिए आपको जोइन करना पड़ेगा हमारा टेलिग्राम चैनल और बच्चों हर क्लास के नोटिफिक्शन के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा हमारा यूट्यूब चैनल और इंस्टाग्राम फेस्बुक पर भी आप हमें वैरी इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन के लिए शोर्टिक्स के लिए किसी फॉर्मेले के लिए यहां पर आप फॉलो कर सकते हैं और लगातार पढ़ना है तभी आप दिलिपलिस और जिड एक्जाम को क्लियर कर पाएंगे हमने जो भी पढ़ाया राइसमार्ट पर किसी भी एक्जाम के लिए वहां से कोशन आये हुए हैं यह हम आप से बिल्कुल प्रैक्टिकली बात करें और आप देख भी सकते हैं आप कोई भी एक्जाम उठाई दोहज़र बाईज और तेईस का और हमाई प्लेलिस्ट बनी हुई है हर सब्जेक्ट की हर एक्जाम की वहां पर चेक कीजिए काफी कोशन आते हैं और बचे खुद आकर बताते हैं और हमें भी पता चलता है हम भी देखते हैं ये कोशन हमने अपनी पीपीटी अपनी कलास में पढ़ाया है और सेम कोशन आया है क्या बार तो इवन लेंगवेश सेम थी जो हमने पढ़ाया वही कोशन आया एक इरोजन वारा कोशन 2022 में जैसा में पढ़ाया वैसी और वैसे उप्सन में आया तो वही चीज हम आपको पढ़ा रहें जो एक्जाम में आती है और बचो यह experience से होता है मेहन जैसी कोई एक्जाम आता है ऐनालाईज करते हैं कैसे कोशन आरे किस लेवल के आरे और बचे कर पारें नहीं कर पारें तो सौरा एक्जाम करके यह चीज़े आपको पढ़ाते हैं जो एक्जाम में बार-बार रिपीट होती है तो विश्वास कीजे और महनेत कीजिए तो आप आपको घड़ी मत देखो दो लाइन आपके लिए घड़ी को मत देखो बल्की वो करो जो घड़ी करती है वैस चलती रहती है तो बार-पार घड़ी को सिम्la कितने घंटे हम ने कौन सा सब्जेक्ट पढ़े यह नहीं करना को सिर्फ आपको घरी की तरह लगातार चलना है चलना है और जो आप लगाताई चलेंगे तो आप मेहनत में को होगी आप मेहनत आप hen Rough तो बच्चों घाड़ी की तरह चलते रहें नदीयों से सीखें नदी परवत्वटों से निकलते हैं और कभी रुकती नहीं वह किसी से रास्ता पूष्टी परवत्वों निकलेगी मैदानों में बहे गये और समूंध्र में जाटर मिल जाएगी पर बहरी तब भी निर्मान करती है वाटरफोल का वी शेप्ड वैली का बहुत सारे लैंड फॉर्म का मैदानों में आएगी तब भी बहुत सारे निर्मान करेगी गोखुर्जील डेल्टा और आपकी एशूरी वगएर आदी बनाती है और समुंद्र में अगर वह समुंद्र में मिल जाती है कभी रुकती नहीं अगर नदी एक इस्थान पर रुक जाए तो आप बताई कि के लिए नहरे निकाल जा सकती है कि आपको जल प्राप्त हो सकता है तो दूसरों के लिए जिए लगातार जिए और मेहनत करते हैं मेहनत करने से कभी है हर रोज चमकना है यही हमारे जीवन का हिस्सा है तो चलिए घड़ी की तरह चलते रहना है तिक तिक थोड़ी थोड़ी मेहनत करते रहनी है और सेलेक्शन लेना है इसी बार राइसमार्ट के साथ तो अब हम पढ़ेंगे बच्चों लोंगिट्यूट के बारे में देशा उर्दु आधर रेखा सीधी रेखा खड़ी रेखा या वर्टिकल लाइन को हम कहते हैं बच्चों आपका लोंगिट्यूट लाइन के लियर हुआ आप देखिए इनकी संख्या कितनी कोई भी प्रोब्लम नहीं है इनकी संख्या आपका 360 कितनी है 360 अब हुआ क्या हमने पू जैसे आप देखिए जीरो डिग्रेक्सांस को हमने क्या बोल दिया जीरो डिग्रेक्सांस को हमने बोल दिया था बताईए भई आप भी जीरो डिग्रेक्सांस को हमने भूमादे रेखा या विश्वत रेखा कह दिया इसी तरह से जीरो डिग्रेक्सांस का सोरी देशा अंत का नाम है प्राइम मेरीडियन प्रात्मिक यम्योतर इसने क्या कर दिया प्रत्विक को दो भागों में बाट दिया इस्टर्ण हैमिस्फियर और वेस्टर्ण हैमिस्फियर किसमें बाट दिया पूर्वी गोलार्द और पश्मी गोलार्द में बाट दिया मतलब आप देखिए जिरो डिग्री अकसांस ने प्रत्वी को नौर्थ और साउथ में बाठ दिया लोंगिट्वी ने इस्ट और वैस में बाठ दिया तो हमें यह समझ में आ रहा है कि अकसांस और देशांतर रेखाव के अधार पर हम दिशाओ का भी निर्धारन करते हैं और आमके लिए इम्पर्टेंट कोश्च् detailed question भी है कि प्रत्वूपार दिशाओ का निर्धारन किस क्याधार पर किया गया है तो shopping आप याद रखेंगे अकसांस और देशांतर रेखाव क्या धार पर ही प्रत्वी पर दिशाओं का निर्धारन किया गया है और दूसरा एक तो दिशाव के लिए हम इसका यूज़ कर रहे हैं दूसरा हम उसका location direction के लिए किस दिशा में कौन सा स्थान है उसके किसी भी स्थान की स्थिति बता रहे हैं एड्रस दे रहे हैं तो आप देखिया है अकसान देशांतर रिखाओ का भी काफी हुप्योग है ग की दूर है यह से दो देशानतर है विए हैं इनके बीच की दूरी है 111.32 km दो अकसान है रेखाव के बीच की दूरी ही 101.32 km तो दूर है बच्चों को हम बोलते हैं गोरे क्या बोलते हैं इसको हम गोरे इंपोर्टेंट कोफ्म हैं next question आया था exam में आये समझता है क्या क्या तो question मैं आपसे पूशते हूं question यह इंपोटेंट यह भूमत दे रेखा है और यह प्रत्वी कि यह कया है नोर्थ पोल और यह साउथ पोल यह उत्री धुरूव है और नीचे आपका दक्षनी धुरूव तो जब भूमत दे रेखा से धुरुव की तरफ जाओगे तो देशानतर रेखाओ के बीच की दूरी बढ गटती जाती है अक्सां सेकरान को हम मोड़ देते हैं क्यां कि हमारे प्रत्थी की चोड़ाई फ़ोमद्य रेखा पर अधिक और दूरूह पर कम है हमें यहां पर 182 लाइन कॢि 1500 just क्यों है तो हम पास-पास लाइन डख को बता दिया है important question है सभी आए हुए है समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है तो जल्दी से comment करके आप बताएंगे like share subscribe आपने करे दिया होगा क्योंकि बच्चो यही आपकी गुरुदफ्षना है आप हर रोज पढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं गुरुओं के आसिरवात से ही आप पागे बढ़ते हैं बिना गुरु के और बिना आपके परेर्ण्स के माता प्ता के आपका ऑधूरा है इस दुनिया में अगर कोई भी आपका बहला चाहता है आपको सफल देखना चाहता है तो वह आपके माता-पिता हैं और वो आपके गुरुद्षक हैं टीचर्सrip से सब भी बढ़े लेकिन माता-पिदा और टीचर्स हमेंसे चाते हैं कि हमारे बच्चे हमसे भी कुछ अच्छा करें जीवन में आगे बढ़े हमारा नाम रोशन करें ठीक है तो अपने माता-पिदा की बात सभी ध्यान से सुनेंगी और हमारे रायस्मार्ट की जितने भी टीचर्स हैं सभी की बात आप ध्यान से सुना करो सभी आपके लिए महनत करते हैं और जिस दिन आपका सेलेक्शन होगा बच्चो उस दिन आपको खुशी होगी लेकिन आपसे जादा खुशी हमें भी होगी आपके पैरेंट्स को भी होगी और खुश्या देना खुश्या बाटना ज आपने नहीं पढ़ा चीक है क्या क्या प्रोब्लम्स हुई कैसे आपने सेलेक्ट हुए चलिए तो अपनी खुश्ष में भी हमें भी सामिल जरूर कीजिएगा और मुझे पूरी उमेद है कोजे कोई डाउट ही नहीं है कि हमारा पढ़ाय हुए से आपको कोशन नहीं आएंग क्यूब चेनल है फेस्बुक है आपके पास इंटरनेट है आप घर बैठके अपना टाइम उटिलाइज कर सकते हैं किसी भी तरह की प्रोब्लम नहीं है प्रोब्लम पहले होती थी पढ़ने के साधन पहले नहीं थे अब तो घर घर पढ़ने के साधन पहुंच गई है निश मानक समय की स्टेंडर टाइम की तो पहले यहां कर लेते हैं भारत किन अक्सांस रेखाओ के बीच में है और किन देशांतर रेखाओ के बीच में है तो यह हमारी पूरी प्रत्वी है और इस प्रत्वी पर यह नौर्थ है यह साउथ है यह एस्ट है यह वेस्ट है और भारत है हमारा थोड़ा सा ये तो भारत कहां पर है भारत पूरी तरह से उत्री गोलार्द में है और भारत पूरी तरह से पूर्वी गोलार्द में फैला हुआ है हमारा प्यारा भारत ठीक है अब कोशन में आता है भारत किन अकसान से रेखाओ के बीच में है किन देशांता पूर्वी देशांतर कोन सा है और यह देशांतर कोन सा है मतलब भारत किन देशांतर एक हाओ के बीच में है यह पूछ जाता है तो भारत आपका 68 डिग्री साथ मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर सतार्ण में डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर ठीक है तो यह दखना है भारत का लैटिट्यूड नल एंड लोंगिट्यूड नल एक्सजेंज भारत का अकसान से वो देशांतर विस्तार एक्जाम में खुब पूछते हैं तो भारत आठ डिग्री 4 मिनट उत्री और 68 डिग्री 7 मिनट से लेकर 70 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतरों के बीच में हैं हमारा प्यारा भारत किलियर निक्स्ट अब हम बात करेंगे स्टेंडर टाइम की मानक समय की तो मानक समय किसे कहते हैं तो प्यारे बच्चों देशांतर रेखाओ के आधार पर निश समय किये गए समय को हम मानक समय कहते हैं इसक्या कि हम लोकेशन करते हैं तो जैसे कि आप देखिए पूरी प्रत्वी प्रत्वी का स्टेंडरर टाइम लिया गया GMT से पूर्व की तरफ जाने पर समय आगे होता है और GMT से पीछे जाने पर समय पीछे होता है 0D की देशान तरफ से आगे जाओगे आप पूर्व में यह पूर्व दिशा है तो आपका समय आगे होगा और GMT से पश्चिम में जाओगे तो समय पीछे होगा ठीक है ना क्या होगा पीछ होगा यह याद रखना और भारत में अगर यहां पर अगर GMT पर 12 बजे हैं तो भारत में बजेंगे सजय पर 12 बजेंगे यह यहांगा इंगर हैं अब हम बात करें और भारत की बात करता यह थे बात है ठीक है तो साड़े बैसे डिग्री पूर्वी देशांतर से हमें पता चला ये भारत के मद्दे से गुजरता है इस्थान की बात करें तो प्रियाग राज कहां पर प्रियाग राज के नैनिरामक इस्थान से लिया गया है सबसे पाहले और ना चल में सूर्य उद्धा होता है और सबसे बाद में तो औरनाचल और गुजरात के समय में दो घंटे का अंतर हो कितने हैं कुद्uen डो घंटे का अंतर है कलिए यहां तक इसलिए भात में विफ्वी दूसरे एंडर टाइम की डिमांड की जा रही है तो यह थे आपकी टॉपिक और हम बात करेंगे टॉपिक से बनने वाले कोश्चन की किस तरह के कोश्चन आपके एक्जाम में आते हैं या आए हुए हैं चलिए तो कोश्चन है बच्चो भूमाद्य रेखा से दुरुवा तक सभी समा अंतर रेखाओ को धुरुवा तक जो खिची है उसको हम अक्सांस रेखाए कहते हैं पैलल ओफ लातिटीट्यूड क्या बोलेंगे अक्सांस रेखाए लाटिट्यूड लाइंस कहा जाता है सभी देशां अंतर एकसांस रेखाए भूमाद्य रेखाओ दूरुवा की तरफ जाती हैं, next question, शाड़े श्यासाइट डिग्री उत्रयक्सांस क्या दर साता है, 66.5 डिग्री नौर्थ लेटिट्वीड मार्क्स वट देखे, जिस तरह से, 0 डिग्री अक्सांस का नाम भूमध्य रेखा, साड़े श्यासाइट डिग्री उत्रयक्सांस का नाम करकर रेखा, ठीक है, इसका नाम करकर रेखा, और यहाँ पर है आपका, साड़े श्यासाइट डिग्री उत्रयक्सांस का नाम करकर रेखा, उसी तरह से, जो साड़े श्यासाइट डिग्री उत्रयक्सांस से, इसको हम बो किसके बराबर होती है दूरी वन डिग्री ओफ लैटिटिटूड इस वल्टू तो दो देशांतर रेखाओ कि जो बीच की दूरी है वह 111 किलोमेटर होती है तो एक डिग्री में हम 111 किलोमेटर के लंबाई मिलेगी हमने क्या-क्या प्रत्वी की बड़ी दूरी को छोटी किया है तो एक डिग्री से हम किसको दिखाते हैं 111 किलोमेटर की दूरी को हम दिखाते हैं चलिए वह सभी आंसर करेंगे और रेगुलर रहेंगे राइसमार्ट हिंदी यूट्यूब चैनल पर क्यूंकि इसी बार लेना है सेलेक्शन और सेलेक्शन होगा आपका राइसमार को 21 मार्च और 23 सितंबर को सूरी की ने भूमाद्य रेखा पर या विश्वत रेखा पर सूधी पड़ती है तब पूरी प्रत्वी पर बारे घंटे का दिन और बारे घंटे की रात होती है और इसको हम बोलते हैं विशू या फिर एक वी नौक्स तो कही बार एक्जामेट पूछ लेते हैं एक्वी नौक्स की तिथी बताईए तो डेट ओफ एक्वी नौक्स भी आपको याद रखनी है 21 मार्च और 23 सितंबर इस दिन क्या हो रहा है बताईए फटाफट से बारे घंटे का दिन बारे घंटे की रात मिक्स कोशन बच्चो करक रेखा निमली खित मे इसे किस भारती राज्य से होकर नहीं गुजरती है दा ट्रोपीक ऑफ कैंसर द द्स नोट पास्ट सो वी छौवता फॉल इंस इले इस बैप今天 कितने राज्यों से आपको पता है माही नदी करकरेखा को दो पार काड़ती है यह भी important । इभी important question है आप सभी के लिए Next question है कौन सा दिशा रबात के मद्धे से गुजरता है which longitude passes through the middle of India तो प्यारे बच्चों भारत में साड़े बैसे डिग्री पूर्वी देशांतर बिल्कुल मध्ये में से गुजरता है इसलिए भारत में इसी देशांतर पर भारत का मानक समय लगाया गया है भारत के स्टेंडर टाइम यहीं से लगा हुआ है याद रखना क्यों यह पूरे विश्मे स्वरी भारत के बीच में से गुजरता है जो भी देशांतर जिस भी देश के बीच में से गुजरता है उसी पर लगाया जाता है आपका मानक समय जैसे पूरी प्रत्वी के बीच में से गुजरता है और एकी जोन ही क्या हो जाएगा उत्री गोलार्द का और भारत का सबसे बड़ा दिन और दक्षनी गोलार्द का सबसे छोटा दिन उत्री गोलार्द में होती है गर्मिया इस समय और दक्षनी गोलार्द में होती है सर्दिया इस समय नेक्स्ट है क्लंब उत्रे गोलार में औक साथ रेखाओ की संख्या कितनी हैं हाम इन लेटिट्यूड आइन पीमिस्वयर अइवन से न Bottlen रेखाओ की संख्या है य cafes थोड़ा से स्ट्रेपिंग गलत ना फॉट थे मैं अप्साथ कशिता डेखाओ की संख्या तो अक्सांस रेखाओं की संख्या है 179, how many letter line are there in the bus, northern hemisphere आप हटा दीजिए, क्योंकि option में थोड़ा सा typing mistake है, तो 179 है अक्सांस रेखाओं की संख्या, एक गोलार्द में अगर बात करें तो एक गोलार्द में 89 है और दक्षनी गोलार्द में भी और उत्री गोलार्द में भी और टोटल है 179, अक्सांस रेखाओं और डिग्री में जो अक्सांस है 181, 90 डिग्री उत्तर में, 90 डिग्री और एक एक्वेटर भूमत दे रेखा वाला एड हो जाएगा कोशन है पूरे विश्च का मानक समय किस देश से लिया गया है लेकिन लोकिशन किसके बेस पर डिसाइड की हमने जीरो डिगरी देशांतर पर जीरो डिगरी देशांतर से हमें यह पता चला कि यह वाला इस्थान पूरी प्रत्वी के बीच में हैं देशांतर रेखाओं का केवल और केवल इतना प्रियोग है कि देशांतर रेखाओं से हम दिशा का निर्धारन करते हैं और इस्थान का निर्धारन करते हैं कौन सा इस्थान किस देश के या पूरे विश के बीच में बाकी इसका कुछ नहीं घशानतर एक तो बच्छों कालप करेखाएं पर हाँ याद रखना मानक्समेख की इफिनिशन यहीं का मानक्समेख कहते है दो दो देशान्तर एखाओं की दूरी को क्या कहते हैं what is the distance between two longitude lines तो दो देशान्तर एखाओं के बेच की दूरी को हम कहते हैं गोरे और होती कितनी है वो 111.32 km कितनी होती है 111.32 km होती है देशान्तर एखाओं के बीच की दूरी next question है आपके लिए question से पहले हम आपके लिए दो लाइन लेकर आए हैं जो आपको motivate करेगी वैसे तो आप देखे बचो इस आपको बोटिवेशन बहुत जरूरी होता है हम आपको motivate करें टीचर आपको motivate करें उससे कुछ इतना फाइदा नहीं होगा आप खुद self motivate होईए, आपके अंदर से चीज़ आने चीए, कि हम क्यों पढ़ें, क्यों सेलक्षन लें जल्दी से, क्या ज़रुत है हमें सेलक्षन के खुद सोचे, आपकी अच्छे life होगी, आपकी better life होगी, आप किसी पर आसित नहीं होगे, किसी पर depend नहीं होगे, आपकी खुद एक image होगी जीवन में, आपके अपने खुद के पैसे होगे, आप चाहें जहां खर्च कर सकते हैं, सही जगद, तो चले दो लाइन आपके लिए, मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता, इसलिए पूरी यात्रा है, कभी-कभी कोई कोशन आप से गलत भी हो सकता है, कभी-कभी आपका सेलक्शन नहीं भी हो सकता है, तो पूरी यात्रा है बचवे, तो आपको डरना नहीं है, डी मोटिवेट नहीं होना है, कि हम तो नहीं कर पाए, ऐसा कुछ नहीं है, जब आपकी 100% तय पूरी तरह से त्यार हो जाएंगे आपका सेलक्षन होगा लेकिन टाइम देना पड़ेगा और बहुत पूरा जीवन नहीं सिर्फ आप छे महीने पढ़ने में पूरी मानदाई से पढ़िए पूरे स्लेवस को फिर दो-तीन महीने आप रिविजन करिए गारंटी हम लेते हैं इ 1959यकी अगर पढ़ना है जो आ पढ़ने मापर समर्जन करना उसकी प्रैक्टीस करनी है तो मं से हाड़ने कीशन पना आपको भूशाबना हो जाएग का लेकिन लिए खुश्ट हिए और एक्लेर करने के लिए आपको पढ़ना तो है खुश भी रहना है त्यूंत का ध्यान जिसमें पढ़ाएंगे राइसमार्ट की पूरी टीम, सबको अपने अपने फिल्ड में, अपने अपने सब्जेक्ट में पूरा एक्स्पीरेंस है, तो पूरी टीम आपके लिए महनत पर जूटी हुई है, तो आप भी जूट जाएए, रेगुलर रहना है, सुबह 8 बज़े क क्लास से राट के 11 बज़े तक ठीक है, और जितने भी क्लास होती है, सब को पढ़िए, हाँ कभी कभी छूट सकती है, बहुत लाइफ में काम है, छूट जाए तो रिकॉर्ड इट क्लास हो जाती है, रिकॉर्ड में पढ़िए, प्लेलिस्ट बन जाती है, हर सब्जेक्ट की हर exam wise playlist बनी हुए है उनको पढ़िए उनका revision कीजिए तो सारी class से आपको एक साथ मिल जाती है हर class का PDF आपको telegram channel पर मिल जाता है तो अभी आप telegram channel का link उसको join कर लिजिए जो link दिया हुआ है description box में अभी join कीजिए इसी के साथ साथ आप हमें इंस्टा पर फेस्बूक पर भी जो फोलो कर लिजी क्योंकि वहां पर भी आपके लिए कुछ ना कुछ important information कुछ facts कुछ current affairs कुछ short tricks कुछ ना कुछ जरूर आपको हर जगा मिलेगा ताकि बच्चे कहीं पर भी जाए तो आपको exam से related content वहां पर मिले और आप खेल खेल में कुछ चीज़ों को सीख लें तो प्यारे बच्चों यह थी आपकी आज की class globe में आपको पढ़ाया जक्सान देशांतर रेखाओ के बारें पढ़ाया उससे बनने वाले कोशन के बारें पढ़ाया तो प्रैक्टिस कीजिए जहां भी जो डाउट है कमेंट वोक्स में कमेंट कीजिए और बताइए कहां पर क्या डाउट है और पूछिए अपनी सीखने की यात्रा को सफल बनाईए राइसमार्थिन दी यूट्यूब चैनल पर हम आपको हर रोज मिलते हैं सुबह 8 वाजे से और रेगुलर है और हमेसा रहेंगी जब तक आपका सेलेक्शन नहीं होता लेकिन फुल महनत कीजिए इमानदारी से महनत कीजिए और मिलते हैं फिन नेक्स क्लास में डेज मेरे आद रखना वैनस दे थर्जडे और टाइम की बात के तो 7 पीम प पूरा चाहते हैं कि आपका एक्जाम के लिए हो इसी बार इसलिए हम जैसे भी कोई एक्जाम होता है तुरंत वहां से कोशन उठाते हैं देखते हैं कैसे आई हूँ है एक्स्प्लेन करकर आपको कम्यूटी पोस्ट वाले जो अप्शन है याराय स्मार्ट पर वहां भी डा तेरे थैंक यू बच्चो और गूड लख